Lesson number 17, exercise 7.3, question number 12 को सॉल्व करेंगे। इसके चार पार्ट्स हैं, मैं दो पार्ट सॉल्व करूंगा, बाकी दो आपने खुद करने होंगे। ये देखें, prove that in any triangle A B C, B equal to C time of cos A plus A time of cos C. ये ट्राइंगल ड्रा करते हैं इसके लिए पहले। ये देखें, ये हो गया ए, इधर हो गया बी, इधर हो गया सी। अच्छा, सिचुएशन ये है कि मैं इसको थोड़ा सा क्लियर करना चाह रहा हूँ, वो ये है कि मैं इसको थोड़ा बाहर बढ़ाऊंगा इस vector को, ये रहा, तो ये ए हो गया। अच्छा, ये एंगल ए हो गया, ये एंगल बी हो गया, ये एंगल सी हो गया। अच्छा, ए के सामने वाले vector को मैं नाम दे रहा हूँ इसको vector ए, बी के सामने vector बी, सी के सामने vector सी। ये ट्राइंगल है तो इस तरह से है ये, ये vector बी की डायरेक्शन है, ये vector सी की डायरेक्शन है, ये vector ए की डायरेक्शन है। डायरेक्शन क्लियर करना ज़रूरी होता है ताकि हमें अच्छे अंदाज में आइडिया हो सके। Vector की जब भी बात करेंगे उसकी डायरेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अब ये एंगल है हमारे पास ए, ये एंगल बी, ये एंगल सी। अच्छा, ये बात आप जानते हैं कि स्ट्रेट लाइन के ऊपर एंगल होता है 180 डिग्री। अब अगर गौर किया जाए तो ये जो पूरा है, ये वाला पूरा, ये पूरा एंगल, ये तो 180 है, तो ये अगर सी है तो रिमेनिंग कितना हो जाएगा, 180 डिग्री माइनस है सी। जैसे यहाँ बात की जाए, अगर ये एंगल 45 डिग्री है तो रिमेनिंग कैसे कितना होगा, 180 माइनस 45 करेंगे ना, इसे यहाँ पर ये किया। अच्छा, ये अगर बी है तो ये जो एंगल होगा ये फिर होगा 180 डिग्री माइनस बी, और अगर ये, ये ए है तो ये वाला जो एंगल होगा ये होगा 180 डिग्री माइनस ए कर दें इसको, ये कर दें। तो सिंस ट्राइंगल है, since in triangle A B C हम ये बात जानते हैं कि vector A plus vector B plus vector C equal to zero. चूंकि ये ट्राइंगल है लिहाजा क्लोज फिगर है, A vector B vector C vector, जहां से ए स्टार्ट हो रहा है वहीं पर आखिरी vector एंड हो रहा है, ये क्लोज फिगर हो गई, तीनों का सम जो है वो जीरो आ जाएगा, तीनों Vectors का सम। तो यहां से ऐसा करते हैं कि बी vector लेते हैं, तो ये माइनस ए और माइनस सी हो जाएगा। उठा कर तो लाएंगे तो माइनस ए और माइनस सी हो जाएगा। मैं इसका डॉट लूंगा बी के साथ, बी का डॉट लिया बी के साथ, इधर माइनस ए है माइनस सी है, इसका भी डॉट ले रहा हूं बी के साथ, दोनों तरफ मैंने डॉट ले लिया बी के साथ। अच्छा, एक और बात आपने माइंड में रखनी है जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है, वो ये है कि ए का जो मैग्नीट्यूड है उसको मैं सिंपल ए से लिखूंगा, बी का जो मैग्नीट्यूड है उसको सिंपल बी लिखूंगा, सी का जो मैग्नीट्यूड है उसको सिंपली सी लिखूंगा। तो मैंने डॉट ले लिया। अच्छा, जब बी का डॉट लेंगे बी के साथ तो ये आएगा बी का मैग्नीट्यूड, बी का मैग्नीट्यूड कॉस 0 डिग्री। तो यहाँ देखें माइनस ए डॉट बी होगा, माइनस सी डॉट बी होगा, ये ऑपरेट हो जाएगा। ये डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ होता है जो बुक में दिया हुआ है। अच्छा, ये बी मैग्नीट्यूड बी हो जाएगा, बी हो जाएगा, कॉस 0 1 होता है। अच्छा, यहाँ देखें क्या आएगा, माइनस टाइम ऑफ, इसको हल करें ज़रा, ए मैग्नीट्यूड बी मैग्नीट्यूड कॉस। अब ए और बी vector देखें कौन सा एंगल बन रहा है, ये ए vector हो गया, ये बी vector हो गया, ये ए की ये डायरेक्शन है और बी की वो डायरेक्शन है, तो एंगल जो बन रहा है वो 180 माइनस सी बन रहा है, 180 डिग्री माइनस सी एंगल बन रहा है। इसके दरमियान जो एंगल बन रहा है कॉस के अंदर वो ये है। अच्छा, फिर नेक्स्ट क्या है, माइनस, नेक्स्ट क्या है, C, C magnitude B magnitude cos of, अब यहां से क्या एंगल बन रहा है, बी और सी के दरमियान में एंगल देखें, बी वो रहा, सी ये रहा, 180 डिग्री माइनस ए होगा, 180 डिग्री माइनस ए हो जाएगा। अच्छा, ये हो गया बी स्क्वायर, ये आ जाएगा minus A B cos, cos of C आ जाएगा, माइनस कॉस ऑफ सी। अच्छा, माइनस है तो यहाँ पर भी देख रहे हैं आप कि यहाँ पर ये रह जाएगा सी बी और इधर आ जाएगा कॉस माइनस कॉस ऑफ ए हो जाएगा। तो B square equal to minus minus plus हो जाएगा A B cos C plus B C cos A.
अच्छा, यहाँ पर हमने एक रिजल्ट यूज़ किया है, वो रिजल्ट एक्सप्लेन करता हूँ आपके लिए। बी से डिवाइड करें दोनों तरफ, जब बी से डिवाइड करेंगे दोनों तरफ तो बी स्क्वायर ओवर बी, अलग अलग डिवाइड होकर बी कॉमन ले लें दोनों तरफ, तो ये आ जाएगा A cos C plus C cos A, और यहाँ भी बी से डिवाइड किया, जब बी से डिवाइड करेंगे तो ये कैंसिल हो जाएगा, इधर पावर रह जाएगी वन, तो बी आ जाएगा C cos A, A cos C आ जाएगा। ये हमारे पास रिजल्ट हमने प्रूफ कर लिया। अच्छा, इसके अंदर एक नोट है जो बहुत इंपॉर्टेंट है, वो ये है, देखिए आपने ये माइंड में रखना है कि कॉस अल्फा माइनस बीटा होता है cos alpha cos beta sine alpha sine beta. जब हम करेंगे कॉस 180 डिग्री माइनस ए करेंगे फॉर एग्जांपल, तो ये होगा cos 180 degree cos A plus sine 180 degree sine A. अच्छा, कॉस 180 पे होता है माइनस वन, कॉस ए, साइन होता है जीरो, साइन ए, तो ये माइनस कॉस ए हो जाएगा। तो ये चीज़ आ जाएगी हमारे पास है इसके लिहाज से। तो कॉस 180 माइनस बी हो, कॉस 180 माइनस ए हो, तो वो माइनस कॉस ए या माइनस कॉस बी या माइनस कॉस सी आएगा। इसलिए मैंने यहाँ देखें रिजल्ट यूज़ किया था, यहाँ पर आप देख रहे हैं कि यहाँ माइनस आया, ये देख लें आप, माइनस आ गया यहाँ पर। तो ये 180 डिग्री माइनस ए था तो माइनस कॉस ए हो गया, 180 डिग्री माइनस सी था तो माइनस कॉस सी हो गया, और इसका रिजल्ट है ड्राइव कर लिया हमने। अच्छा, नेक्स्ट जो रिजल्ट है वो भी इस तरह ही है, C square equal to A square plus B square minus two A B cos है सी। यहाँ पर देखें मैं काम करता हूँ इस तरह ही, पहले ट्राइंगल ड्रा करेंगे, उसके बाद बाकी काम करेंगे। अच्छा, ये ट्राइंगल ए बी सी है उस तरह ही, ये रहा आपका A B C, angle A angle B angle C. A के सामने vector स्मॉल ए यानी बी सी vector स्मॉल ए है, ये सी ए vector है स्मॉल बी स्मॉल सी। यहाँ पर आपने एक बात ध्यान रखनी है कि जो vector बी सी है वो ए vector है, जो सी ए है वो बी vector है, जो ए बी vector है वो सी vector है। अब जहाँ तक बात डायरेक्शन की है वो बात भी हमें समझनी होगी कि इसकी डायरेक्शन देखें ये जा रही है और ये एंगल बनेगा जो पहले हम डिस्कस कर चुके हैं 180 डिग्री माइनस ए। इसकी डायरेक्शन ये जा रही है, ये जो एंगल बनेगा 180 डिग्री माइनस बी। अच्छा, इसकी डायरेक्शन इधर जा रही है तो ये जो एंगल बनेगा 180 डिग्री माइनस है सी। चूँकि ये बात मैं पहले बता चुका हूँ आपको, ये अगर स्ट्रेट लाइन है फॉर एग्जांपल, इसके ऊपर एंगल है 180 डिग्री का, तो अगर ये एंगल है फॉर एग्जांपल 60 डिग्री का, तो रिमेनिंग जो होगा, ये जो रिमेनिंग होगा एंगल, ये वाला रिमेनिंग एंगल, ये फिर आएगा 180 डिग्री माइनस 60 डिग्री, यानी कि 120 डिग्री आएगा। ये बात आपने याद रखनी है। और डायरेक्शन में जब भी डॉट लेते हैं तो मैंने पहले बताया था आपको कि दोनों की डायरेक्शन का क्लियर होना ज़रूरी है, तब ये एंगल थीटा हम अप्लाई करेंगे, अदरवाइज नहीं करेंगे। तो इसको सॉल्व कर लेते हैं। ये दो बातें हैं जो आपने माइंड में रखनी है। अच्छा, इसको सॉल्व करते हैं, लेकिन सॉल्व करने से पहले एक और बात, वो ये है कि अगर ट्राइंगल है हमारे पास है और वो क्लोज्ड है, तो जब क्लोज्ड होगी तो ये जो डायरेक्शन है, फॉर एग्जांपल एंगल ए, ये vector ए है, vector बी है, vector सी है, तो A plus B plus C equal to zero होगा। अच्छा, इसको सोल्यूशन देखें ज़रा। अब पहले डायग्राम में ड्रा की, तो since in triangle A B C A plus B plus C equal to zero, तो यहाँ से क्या करूँगा, सी इधर रखूँगा मैं, उसको उठा के उधर ले जाऊँगा, माइनस ए माइनस बी कर देंगे। अगर मैं इसको इस तरह लिखूँ माइनस टाइम ऑफ, बल्कि इस तरह रहने देते हैं इसको, मैं सी के साथ डॉट लूँगा इसका, तो minus A minus B dot C कर देंगे। बट सी जो है वो है माइनस ए माइनस बी, तो this implies C dot C minus A minus B dot minus A minus B हो जाएगा। सिर्फ राइट हैंड साइड पे मैंने उसको यूज़ किया, लेफ्ट साइड पे सी को एज इट इज़ रखने दिया ताकि रिजल्ट आ सके। तो इसका मतलब होगा C magnitude C magnitude cos of है ज़ीरो डिग्री। अच्छा, इसको देखें कैसे करेंगे। ये माइनस कॉमन लें यहाँ से, तो ये रह जाएगा ए प्लस बी डॉट, यहाँ से माइनस कॉमन लें तो ये रह जाएगा ए प्लस बी। अच्छा, ये क्योंकि माइनस वन रख लें बेशक आप इसको अपनी आसानी के लिए, क्योंकि माइनस वन तो कॉमन आ ही सकता है, माइनस वन यहाँ भी आ गया। अच्छा, ये स्केलर है, ये स्केलर है, तो ये दोनों आपस में मल्टीप्लाई हो जाएंगे, माइनस वन माइनस वन, और ये रह जाएगा ए प्लस बी, ये आ जाएगा। इधर तो बाहर का बन जाएगा सी स्क्वायर, बल्कि स्पीड रख लेते हैं C into C into one. अच्छा, सी स्क्वायर इधर आ गया, इधर देखें ये बन जाएगा प्लस वन, और अंदर अब सॉल्व करना है हमने। ये देखें डॉट है, तो इधर होगा A dot A plus A dot B plus B dot A plus B dot B. अब देखें अब क्या होगा, अब इस तरह होगा कि सी स्क्वायर है तो ये तो हो जाएगा ए स्क्वायर प्लस, ये देखें ये दो चीज़ें हैं हमारे पास, एक तो ए डॉट बी है, बी डॉट ए है, ये दोनों इक्वल होते हैं, but A dot B is equal to B dot A, दोनों सेम चीज़ें हैं। तो ये आ जाएगा two times of A dot B plus B square. एक और मैंने शॉर्ट यहाँ पे स्टेप किया है, वो ये है कि ए का डॉट लेंगे ए के साथ, तो A magnitude A magnitude cos of zero degree, तो ये सिंपली बन जाएगा ए स्क्वायर जैसे पहले किया था। एंड बी डॉट बी करेंगे तो B magnitude B magnitude cos zero degree, तो वो भी हमारे पास है बी स्क्वायर आ जाएगा। तो ये बात आपने चेक करनी है, कॉस ज़ीरो डिग्री।
तो यहाँ से देख रहे हैं आप, ये देख लेते हैं ये क्या बनता है। नाउ इसको कह दें कोई वन कह दें। नाउ ए डॉट बी को लिखता हूँ ए मैग्नीट्यूड बी मैग्नीट्यूड, एंगल देखना पड़ेगा ए और बी में, ट्रायंगल में देखें ज़रा कि ए और बी के दरमियान क्या एंगल बन रहा है, 180 डिग्री माइनस सी बन रहा है। Cos 180 degree, so 1 implies C square A square plus 2 times of A magnitude B magnitude cos 180 degree minus C और प्लस बी स्क्वायर। तो यहाँ से आप देख रहे हैं C square A square plus B square plus A B और ये आ जाएगा माइनस कॉस सी आ जाएगा, because cos 180 degree minus theta अगर हो तो माइनस कॉस थीटा होता है। अच्छा, इसका मतलब ये हुआ C square A square plus B square, अच्छा ये टू भी था इसके दरमियान साथ, तो minus two A B cos C, result हमने प्रूव कर लिया, रिजल्ट हमारे पास प्रूव हो गया। Minus two A B cos C, ये टू देखें ये साथ था इसके बाहर, तो टू यहाँ लिखना ज़रूरी है, हमने पहले इसमें एरर किया था तो टू शो करना ज़रूरी है, और इस तरह से ये है, रिजल्ट प्रूव हो गया। इस लेसन में हमने दो लॉज को प्रूव किए जो ट्रिग्नोमेट्रिक लॉज हैं। Thank you.